और ganderbal आतंकी हमले में बड़ी खबर सामने आई है। आपको बता दें, हमले के Mastermind का नाम सामने आ गया है। आतंकी हमले के पीछे sheikh sajjad gul शामिल है। टीआरएफ का ये कमांडर है sheikh sajjad gul. Ganderbal हमले की इसी ने साजिश रची थी। बड़ी खबर इस वक्त की हम आपको बता रहे हैं। आतंकी हमले के पीछे जो व्यक्ति है उसका नाम सामने आ गया है। वो आतंकी जो कमांडर है टीआरएफ का, sheikh sajjad gul नाम है उसका। साहिल हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनका रुख कर लेते हैं। साहिल, ये बड़ी खबर है इस वक्त, टीआरएफ का कमांडर इस पूरे हमले के पीछे, बताएं जरा ज्यादा जानकारी दें।
देखिए, कल देर शाम जिस तरह से गगनगीर इलाके में प्रवासी मजदूरों को आतंकवादियों ने निशाना बनाया, उसके थोड़े थोड़े ही बाद ही सोशल मीडिया के जरिए लश्कर तैयबा से जुड़ी संगठन टीआरएफ ने इस हमले की जिम्मेदारी ली है। टीआरएफ के जो कमांडर है वो सज्जाद गुल, शेख सज्जाद है, जो कि इस वक्त पाकिस्तान में हैं और सूत्रों की माने तो वो इस आतंकी हमले के Mastermind है। ये सोनमर्ग इलाके में जो कंस्ट्रक्शन साइट है जड मोहर टनल की, इस पर जो आतंकवादियों ने जिस तरह से प्रवासी मजदूरों को निशाना बनाया और 7 लोगों की इसमें जान चली गई है। सूत्रों की माने तो इसमें टीआरएफ आतंकी संगठन जो है वो इन्वॉल्व है। उनके आतंकी सहयोगियों ने कई दिनों से इस पूरे एरिया की रीकिंग की है और ये पता लगाया है कि ये मजदूर जो है या कंस्ट्रक्शन साइट पर काम करने वाले अधिकारी कहाँ पे होते हैं। सारी जो है जानकारी इकट्ठा करने के बाद कल देर शाम इन आतंकवादियों ने इन मजदूरों को निशाना बनाया और इसमें 7 लोगों की जान चली गई, जिसमें एक डॉक्टर भी शामिल है। फिलहाल यही जानकारी आ रही है कि टीआरएफ जो कि लश्कर तैयबा के साथ जुड़ी हुई है, फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन है। टीआरएफ 2019 के बाद सामने आई थी और कश्मीर घाटी में खासतौर पर जो प्रवासी मजदूरों को निशाना बनाया जाता है उसमें टीआरएफ के जो आतंकी सहयोगी है या आतंकवादी है वो काफ़ी सक्रिय रहते हैं। तो कुल मिलाकर इस वक्त ये जानकारी आ रही है कि टीआरएफ के मास्टर जो कमांडर है शेख सज्जाद, जो कि पाकिस्तान में है इस वक्त, वही इस हमले के Mastermind है और इसी के चलते अब इस पूरे मामले की जांच एनआईए के द्वारा होगी। एनआईए की टीम श्रीनगर पहुंचने वाली है, उसके बाद वो यहां पर भी पहुंचेंगे, लेकिन इस वक्त यहां पर गगनगीर सोनमर्ग में।
बिल्कुल, पूरे इलाके का मुआयना यहाँ पर किया जाएगा, जांच जो है और तेजी से आगे बढ़ाई जाएगी। उसके बाद में बहुत शुक्रिया साहिल इस तमाम जानकारी के साथ।